खेगा जानना तू आदीश्वर तू परबीश्वर तू साईश्वर गनपती वप्पा मोर्या मंगल मूर्ती मोर्या उमीद करती हूँ आप सब लोग अपने घर में बहुत अच्छे होंगे ये व्लॉग बपा का सेकेंड डे का व्लॉग है जिसमें मैंने पहाडी भोग बपा को लगाया था सुबह के नाश्टे में मैंने पुए पहाडी पुए बनाये थे और चावल की खीर उसके बाद हमने आरती करी हमाई घर में जो भाबी काम करती है उन्होंने भी अपने घर में पास दिन के वपा बिठाये थे वो भी हमारे लिए फर्स डे के स्थापना का पशाद लिगे आई थे फिर पहाडी लंच में मैंने बनायी थे चने की चडंची जो नॉमली इतना पॉपिलर नहीं है पहाडी फूद इतना पॉपिलर नहीं है जोगी मैं बनाना चाहती हूँ कि पॉपिलर हो थोड़ा तो आप लोग भी रेसिपी जरू ट्राय करिएगा और पहाडी खाना इस्पेशली लोही की कढ़ाई में ही बनाते है तो अगर आप बनाए तो कोशिश करे उसी में बनाए ताकि उसकी उसका रॉनस सब निकल जाए उसकी खुश्वू जब भुनी वियानी शुरू हो जाए वो कुछ इस कलर का ब्राउनिश कलर का हो जाएगा फिर उसमें प्री बॉइल मैंने चने डाले है जो ऑलडी मैंने 5 विसल तक का बॉइल कर लिये थे एंड विद उसका पा है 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 फिर मैं इसमें दो गिला पानी डाना और उसको मिक्स करके बॉइल करने के लिए छोड़ दिया लास में उपर से एक टॉमाटो को अच्छे से क्रॉश कर लिया बिकार्स मेरी डाटर चॉप टमाटो नहीं खाती है तो इसलिए मैंने आप वैसे नहीं तो चॉप करके तो इसको ढखके अच्छे से कुक करना है थोड़ी देर तक जब तक थोड़ा गाड़ा ना हो जाए बहुत जादा गाड़ा मत करिएगा विकॉस जब ठंडा होता है तो जो बेसन होता है वो पानी अब्जॉब करके उस ग्रेवी को और गाड़ा करेगा लास में धन्याड पत साद्स्राइक में था उनके लिए कयद दुक maintenance की खीरे यहारा दा समसालेट राईस अजबडलाग का बपा को बूख लगा के मैं धुवी को लेके अपनी सोसाइटी के बपा के पंडाल में गए थी क्योंकि आज बच्चों का वहां कलरिंग दे था तो इसमें धुरुवी को पाटिसिपेट कराया था मैंने बच्चों को हर एक अक्टिविटी में जितना आप कर सकते हैं ट्राइ करना चाहिए कि वह पार्टिसिपेट करें फिर उसके बाद मैं अपने दो फ्रेंज के बपा के दर्शन करने गई थी जो की बहुत सुन्दर थे दोनों फिर ये प्यारा सा छोटा सा दोस्त मेरे फ्रेंड का पैठ है पिंजरे के अंदर तो चड़िया बहुत लोग पाल लेते हैं लेकिन इस तरह से पालो ताकि उनको भी उतनी ही आजादी मिले जितने कि आज हम को अजाद उनको पिंजरे में रखना मुझे बिलकुल पसंद न अब तरह बंचा आज है कि मैं आपको बताने सकती इए तना थी यह इतना प्यारा है कि वो भी ने बता सकते ॊइइ कि स्थापना के दूसरे दिन से ही 10 दिन के बब पा जो लोग रखते हैं उनकावे सर्जन शुरूब हो गया था हमने भी स्तार्टिंक ईजर दो देड़ दिन के, दो साल के बपा तीन दिन के, अब ये दूसरा साल था हमारा जो आमने पांस दिन के बपा रखे। ऐसे से वालो भी! क्नावरी दिन के, बपाजन के बपा, बपाजन के बपा, लू ऐस कि बपाजर झाजब भार आघमारा जयाuchenी मैं के, और हहाओ नांस बाईका, पाल एक जो राखेशब से प्लिदह दो सेहाओ। नास, भालो नास, बगर। ये डोल की बीट सुनने के लिए पुरे साल भर हम इतना बेसबरी से इंतजार करते हैं बपा के आने का फिर उसके बाद रात में जुवी की बेस फ्रेंड राधे आई थी अपनी ममा के साथ दुनोंने कूप मस्ती करी साथ में मैंने रात का भोग बनाया जिसमें मैंने भांग की चटनी यही वो नशे वाला भांग नहीं है यह पहाड़ी भांग है जो चटनी बनाने के लिए यूज केया जाता है उसको पहले खाली पैन में 2-3 मिनट सौटे करके थोड़ा पॉप होता है उसको फिर एक मिक्सी बिंजार में विच सम धनिया नमक ग्रीन चिली अमचूर पाउडर और सम शुगर आड़ करके अच्छे से ग्राइंड करके चटनी बना ले बपा का रात का भोग था आलू अच्छे से बैट के अपना अपना डिनर फिनिश किया रात को धुवी और मैं बपा के साथ थोड़ा देर बैठते हैं फिर उनको गुड़ नाइट करके वापस जाते हैं धुवी को सोने का मन तो नहीं करता आप उपर घड़ी में देख सकते हैं टाइम क्या और आया है थो जल्द मिलते हैं बबा के थर्ड देखे व्लाग में